Chandra institute के यूट्यूब चैनल पर मैं आशीष सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्त। और आज बहुत ही वर्तमान समय के सबसे महत्वपूर्ण मुद्दे पर मैं आपके साथ चर्चा करने के लिए उपस्थित हुआ हूं। आज कोविड 19 के टेस्ट के बारे में लगातार बहुत सारी बातें आप अपने न्यूज़ के माध्यम से, आप चाहे टीवी हो चाहे न्यूज़पेपर हो, लगातार आ रहा है और आप बार-बार देख रहे हैं, बार-बार सुन रहे हैं कि डीएनए पीसीआर, डीएनए पीसीआर टेक्नोलॉजी, ध्यान दीजिएगा, डीएनए पीसीआर टेक्नोलॉजी वह टेक्नोलॉजी है जिसके माध्यम से कोविड 19 के पेशेंटों का में कोरोना वायरस के डिजीज़ की पहचान की जा रही है। तो चलिए हम देखते हैं कि यह चर्चा में क्यों है, कोविड 19 और पीसीआर टेस्ट क्या है, पीसीआर टेक्निक क्या है और क्या महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं। सबसे पहले दोस्त हम बात करें कि यह चर्चा में क्यों है, तो ध्यान दीजिएगा कि कोविड 19 कोरोना वायरस डिजीज़ 2019 की जांच के लिए भारत में पीसीआर तकनीक अपनाई गई है और आईसीएमआर के अनुसार नामित प्रयोगशालाएं रियल टाइम पीसीआर परीक्षण का उपयोग कर रही हैं। अर्थात ये पीसीआर टेक्निक वह टेक्निक है जिसके माध्यम से कोविड 19 की भारत में जांच करने के लिए अपनाया गया है इसे। अब ध्यान दीजिएगा कि कोविड 19 और पीसीआर टेस्ट क्या है, तो ध्यान दीजिएगा कि गले, श्वास नली के लिक्विड और मुंह की लार के सैंपल के जरिए, गले, श्वास की नली के लिक्विड और मुंह की लार के सैंपल के जरिए पीसीआर टेस्ट होता है। नाक और गले के पिछले हिस्से में वायरस के मौजूद होने की ज़्यादा संभावना होती है, इसलिए यहाँ के लिक्विड लिए जाते हैं। दूसरी बात कि गले के अंदर संक्रमण की जांच करने वाले स्वैब टेस्ट के जरिए सैंपल में मिले जेनेटिक मटेरियल को कोरोना वायरस के जेनेटिक कोड से मिलाया जाता है और अगर वह मैच करता है तो वहाँ पे कोरोना वायरस डिजीज़ की पुष्टि होती है और अगर नहीं मैच करता है तो पुष्टि नहीं होती है। देखिए, आरएनए से बना होता है और कोरोना वायरस सार्स और ये जो सीओवी कोरोना वायरस 2 टेस्ट के लिए इसे डीएनए में बदलने की ज़रूरत होती है। इसके लिए रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन नामक तकनीक का प्रयोग किया जाता है। आपको ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि लार को डीएनए में मतलब बदलने के लिए किस यहाँ पे तकनीक का प्रयोग किया जाता है, तो आप ध्यान देंगे रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन यहाँ पे नामक तकनीक का प्रयोग किया जाता है। और रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन ये जो एंजाइम आरएनए को डीएनए में परिवर्तित करता है और इस डीएनए की, की प्रति वायरस की पहचान करने में मतलब डीएनए सुगम कर देता है वायरस के पहचान के लिए। आगे आएंगे आप कह रहा पी पीसीआर तकनीक है क्या, तो ध्यान दीजिएगा कि पॉलीमरेज चैन रिएक्शन पीसीआर ऐसी तकनीक है जिसमें डीएनए की लाखों पद्धतियाँ बनाई जा सकती हैं। और पॉलीमरेज ऐसे एंजाइम जो डीएनए की प्रतियाँ बनाते हैं। और चेन रिएक्शन क्या है, तो ध्यान दीजिएगा कि डीएनए के हिस्सों को तेजी से कॉपी करने की प्रक्रिया, जैसे एक को दो में, दो को चार में करना, उसी तरह यह क्रम लगातार चेन रिएक्शन चलता रहता है। तो ये पीसीआर तकनीक की महत्वपूर्ण बात थी। और क्या यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न बन सकता है कि अमेरिकी बायोकेमिस्ट कैरी बी मुलिस ने पीसीआर तकनीक का आविष्कार किया था, और ये इस वर्ष के लिए सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न, अगर कोरोना वायरस पे अगर थोड़े गंभीर प्रश्न बनाए गए तो ये ध्यान दीजिएगा कि मेमोरी लेवल का प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। और इसके लिए इन्हें उन्नीस सौ तिरानवे में रसायन विज्ञान के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। ये दो के दोनों पॉइंट्स आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होंगे। आगे ये एक प्रश्न ले लेते हैं। प्रश्न थोड़ा सा हाई लेवल का होगा, चूँकि पीसीएस और बीओ और भी बड़े एग्जाम को यहाँ पे टारगेट करके रखा गया है। कह रहा पीसीआर तकनीक का आविष्कार कैरी बी मुलिस ने किया था। बी कह रहा है इस तकनीक की सहायता से डीएनए को आरएनए में बदला जाता है। और सी कह रहा है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन नामक एंजाइम आरएनए को डीएनए में परिवर्तित करता है। तो देखिए आपने जो यहाँ पे पॉइंट्स नंबर वन जानते हैं कि पीसीआर तकनीक का आविष्कार कैरी बी मुलिस ने किया था, तो ये तो सही है। बी और सी में आपको कंफ्यूजन हो सकता है। आप सबसे पहले हमको कमेंट करके ये बता दें कि बी सही है या सी सही है, एक बार कमेंट करें। चलिए ध्यान दीजिएगा, बी गलत है। इस तकनीक की डीएनए को आरएनए में नहीं बल्कि सी सही है। ए तो सही है, सी सही है कि रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज नामक एंजाइम आरएनए को डीएनए में परिवर्तित करता है, ये मैंने ऊपर भी बताया। तो इसके आधार पर आपका यहाँ पे चलिए ये सब में डी डी लिख गया है, आप ए बी सी और डी, तो आपका राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए दोस्त, तो ये महत्वपूर्ण रूप से आ, आ, था आज के लिए हमारा यहाँ पे करंट अफेयर्स की ये कोविड नाइन्टीन के टेस्ट की प्रक्रिया। आप एक बार ज़रूर कमेंट करेंगे कि हमारा ये प्रयास आपके लिए कैसा लगा, क्योंकि हम छोटे मुद्दे इसलिए आपके सामने और कम समय के लेकर के आ रहे हैं, क्योंकि मैं घर पे होने के कारण घर से ही मैं आपकी मदद कर रहा हूं और छोटे वीडियो बनाना, चूँकि यहाँ से भेजना, अपलोड होना थोड़ी सी एक कठिन प्रक्रिया है, लेकिन हमारे द्वारा लगातार प्रयास किया जा रहा है कि हम आपके बीच बने रहें और आपकी जानकारी को अपडेट करते रहें। तो दोस्त, इसके लिए आप एक बार ज़रूर कमेंट करेंगे कि आपको हमारा एफर्ट कैसा लगा और साथ ही साथ ध्यान दीजिएगा हमारे सभी प्रकार के ऑनलाइन कोर्सेज में 25% तक ऑफ है और यह 25% तक ऑफ आपको मिलेगा 10 अप्रैल तक, अर्थात कल तक। आप अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर में जाकर के Chandra Institute Allahabad लिखे, वागेश सर की डीपी लगी हुई ऐप को इंस्टॉल करके आप अपने बेसिक इन्फॉर्मेशन डाल के रजिस्टर करें। उसके पश्चात आप जब परचेज कोर्स में जाते हैं तो वहाँ अप्लाई कूपन कोड मांगेगा, वहाँ डालें C2020 और आप घर बैठे आसानी से 25% डिस्काउंट के साथ ऑनलाइन क्लास प्राप्त करें। घर पर रहें, अपनी तैयारी को लगातार आगे बढ़ाते रहें, सुरक्षित रहें और रजत को मोटिवेट करने के लिए उनके channel Rajat for you, Rajat for you आप सब्सक्राइब करें और इसको लाइक करें और वीडियो यहाँ से एंजॉय करें। तो आज के लिए यहीं तक, फिर कल नए मुद्दे के साथ मुलाकात करते हैं। Thank you, thank you very much.